Hi, hello everyone, welcome in my class once again. और आज हम structural organisation in animals chapter के अंदर अपना दूसरा ऑर्गेनिज्म स्टडी करने चल रहे हैं जो कि है frog. इससे पहले हमने एक और ऑर्गेनिज्म की स्टडी की जो कि कॉकरोच था, और आज हम morphology और एनाटॉमी ऑफ द frog के स्टडी करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि frog का क्लासिफिकेशन क्या है, हैबिट एंड हैबिटाट क्या है, किस सीज़न में ये एक्टिव रहते हैं और किस सीज़न में ये हाइबरनेट करते हैं, बाकी इनके एनाटॉमी में digestivesystem और बाकी दूसरे ऑर्गन सिस्टम कहाँ पर प्लेस्ड हैं और किस तरीके से फंक्शन करते हैं। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं अपनी स्टडी ऑफ frog को। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसका क्लासिफिकेशन क्या है, और एनिमल्स या प्लांट्स दोनों के क्लासिफिकेशन में सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं किंगडम से, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम स्टार्ट करेंगे किंगडम से। सबसे पहले हम लिखेंगे किंगडम, देन इसका फाइलम देखेंगे, class, order, genus and species, genus and species. तो हम स्टडी ऑफ एनिमल्स कर रहे हैं तो किंगडम क्या हो जाएगा? Animalia, Animalia. Phylum is Chordata, Chordata. Class हो जाएगा इसका amphibia, amphibia, और order is Anura. Anura order में वो एम्फीबियंस रखे जाते हैं जिनके जो लिम्स हैं, fore limbs and hind limbs, उनका साइज इक्वल नहीं होता है, दे आर एन्यूरल्स। ओके, अब जीनस हो जाएगा Rana and species is Tigrina, species is Tigrina. अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट लिखेंगे कि जो ये राना टिग्रीना है, Rana tigrina is commonly, commonly known as Indian frog, Indian frog, ठीक है। तो जो हमारा indianfrog है उसका बायोलॉजिकल नेम क्या है? राना टिग्रीना, और इसी को हमें आगे स्टडी करना है, ठीक है। अब आते हैं इसके हैबिट एंड हैबिटाट पे। अब आते हैं हैबिट एंड हैबिटाट पे, और यहाँ पे लिखेंगे इसके पॉइंट्स। तो अगर हम frogs की बात करें तो किस सीज़न में ये सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं? तो किस सीज़न में सबसे ज़्यादा एक्टिव होंगे? रेनी सीज़न में, ठीक है। They are They are active, active in the rainy season, rainy season. अब ये कैसे होंगे? रेनी सीजन में एक्टिव होंगे, क्योंकि ये अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर पाते हैं, रेगुलेट नहीं कर पाते हैं, और यही वजह है कि ये रेनी सीजन में कैसे होते हैं, एक्टिव होते हैं, क्योंकि जो रेनी सीजन है वहाँ पर ना ही विंटर सीजन पीक पर होता है और ना ही समर सीजन पीक पर है। मीन्स ना ही उस समय टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है और ना ही बहुत कम होता है। तो इनके लिए कैसा है, फेवरेबल कंडीशंस हैं, और इसी सीज़न में ये क्या करते हैं, बाहर आते हैं। समझ पा रहे हो? तो हम लिखेंगे एक point, they are cold blooded animals, cold blooded animals. और कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स को क्या कहते हैं? पोइकिलोथर्म्स, पोइकिलोथर्म्स। ठीक है, तीसरा पॉइंट यहीं पर लिखेंगे, they can not regulate their body temperature, their body temperature, और they can not maintain homeostasis, they can not maintain homeostasis. ठीक है, होम्योस्टेसिस को मेंटेन नहीं कर पाएंगे। बहुत ज़्यादा गर्मी होगी तब भी अपना टेम्परेचर रेगुलेशन नहीं कर पाएंगे, और बहुत ज़्यादा सर्दी होगी तब भी टेम्परेचर रेगुलेशन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अब यहीं पर इसके रिलेटेड दूसरा पॉइंट लिखते हैं और देखेंगे, they are not seen in summers peak and winters peak, and winters peak. क्योंकि जब टेम्परेचर रेगुलेशन नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर क्या हो सकती है, इनकी डेथ हो सकती है। तब ये क्या करेंगे, ये डीप स्लीप में जाते हैं। कहाँ जाते हैं? डीप स्लीप में। They undergo, undergo a deep sleep in summers and winters, and winters. अब जब ये डीप स्लीप में समर में भी जा रहे हैं और विंटर में भी जा रहे हैं, तो जो समर की डीप स्लीप है उसका अलग नाम होगा और विंटर की डीप स्लीप का नाम अलग होगा। अब हम यहाँ पे देखते हैं और यहाँ पे लिखेंगे, Summers deep sleep is called as aestivation. Aestivation. जबकि जो विंटर्स की डीप स्लीप है, winters deep sleep is called as hibernation. Hibernation. तो ये हो गया कुछ जनरल फीचर्स किसके, frogs के। अब हम देखेंगे कि ये पाए कहाँ जाते हैं। तो जैसे कि हमने इनके क्लासिफिकेशन में देखा तो क्या देखा, amphibia. तो क्या है, they are amphibians, they are amphibians and found, and found both at land and in water, and in water, यानी कि पानी में भी मिलेंगे और लैंड पर भी मिलेंगे। समझ पा रहे हो इतना? वाटर में भी है, लैंड में भी है। एक्टिव किसमें होते हैं? रेनी सीजन में। कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं और ऐसे एनिमल्स को क्या बोलते हैं? पोइकिलोथर्म्स बोलते हैं। ठीक है, अपना बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट नहीं कर पाते हैं और बॉडी की होम्योस्टेसिस को मेंटेन नहीं कर पाते हैं। और they are not seen in summers peak and winters peak. जब बहुत ज़्यादा गर्मी होगी और बहुत ज़्यादा सर्दी होगी तब frogs देखने को नहीं मिलते हैं हमें, क्योंकि वो डीप स्लीप में चले जाते हैं। ठीक है, अगर समर्स की डीप स्लीप है तो क्या बोलेंगे? एस्टिवेशन, और विंटर्स की डीप स्लीप है तो क्या बोलेंगे? हाइबरनेशन। ठीक है, इस दौरान यहाँ पर एक पॉइंट और लिखेंगे, जब वो डीप स्लीप में होते हैं तब वो करते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। रेस्पिरेशन में हम इसे दोबारा से स्टडी करेंगे। ठीक है, तो ये क्या हुआ, classification of frog and its general features, यानी कि हैबिट एंड हैबिटेट। अब बात आती है कि ये फीडिंग किस पे करते हैं, frogs किस पे फीड करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे कि frogs, frogs feed upon insects, insects and other small invertebrates, invertebrates, ठीक है। जो दूसरे स्मॉल इनवर्टिब्रेट्स होते हैं और या फिर इंसेक्ट्स होते हैं उन पे क्या करते हैं, frog फीडिंग करते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं आगे इसकी एक्सटर्नल फीचर्स को। तो ये है एक्सटर्नल फीचर। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जो frog की बॉडी है वो हेड और ट्रंक में डिवाइडेड होती है, इसमें नेक और टेल एब्सेंट है, ठीक है। यहाँ पर भी हम नोट्स बनाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे body, body is divided into head and trunk, head and trunk. दूसरा पॉइंट लिखेंगे neck, neck and tail are absent, ठीक है। ये हो गए हमारे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब हम इधर आते हैं और देखते हैं इसकी हेड में प्रेजेंट स्ट्रक्चर्स को और ट्रंक में प्रेजेंट स्ट्रक्चर्स को। तो सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, आई प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है, आई। आई कितनी है, these are paired structures, these are paired structures. और आईज इसकी कैसी होती हैं, बल्क्ड होती हैं, बल्क्ड। बल्क्ड मतलब उभरी हुई, ऊपर, जैसे हम लोगों की आईज हैं सामने स्कल के अंदर है ना, लेकिन ये जो frog की आईज हैं ऊपर उभरी हुई होती है, ऐसे ऐसे उभरी हुई होती है, तो क्या बोलेंगे, बल्क्ड आईज, ठीक है। आईज बल्क्ड हैं और they are protected by, eyes are protected by nictitating membrane, nictitating membrane, और इसको थर्ड आईलिड भी बोलते हैं, थर्ड आईलिड, ठीक है। निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन क्या है, जब frog वाटर में गया, जब frog वाटर में गया, एक एग्जाम्पल लेते हैं, जब बारिश होने वाली होती है तो तुम क्या करते हो, अपने मोबाइल फ़ोन को और जो भी आपकी बुक्स या फिर नोटबुक्स हैं उनको एक पॉलीथीन में करके बैग में रखते हो, ठीक है। जैसे ही बारिश होना शुरू हुआ तुमने क्या करा, अपनी स्कूटी रोकी और अपने फ़ोन को क्या किया, पॉलीथीन में लपेट के फिर पॉकेट में रखा, क्योंकि वाटर से प्रोटेक्शन चाहिए। ऐसे ही क्या है, आईज के ऊपर निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन जो कि सेमी ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। इससे विजन में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा, लेकिन सराउंडिंग्स में जो वाटर प्रेजेंट है उससे इसकी आईज को क्या मिलेगा? प्रोटेक्शन मिलेगा, ठीक है, प्रोटेक्शन मिलेगा, वरना वाटर आईज में एंटर कर सकता है, ठीक है। तो क्या करता है, ऊपर से निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन का एक पर्दा लगा लेता है, जिससे सामने दिख भी रहा है, सेमी ट्रांसपेरेंट है, लेकिन वाटर से कोई भी लॉस किसको नहीं होगा, आईज को, ठीक है। Eyes are protected by nictitating membrane. इतना समझ में आया। अब यहाँ पर दूसरा पॉइंट है जो कि है एक्सटर्नल नेयर्स। नेयर्स क्या होते हैं? नॉस्ट्रिल्स। नॉस्ट्रिल्स को ही बोलते हैं नेयर्स। ये भी कैसे हैं? पेयर्ड हैं, पेयर्ड, पेयर्ड। और ये क्या है? Pathway, pathway for the, for the respiratory, respiratory gases, ठीक है, pathway for the respiratory gases. अब यहाँ पर आता है माउथ, ठीक है। माउथ क्या क-, करेगा? माउथ की हेल्प से ये क्या करेगा? भोजन ग्रहण करेगा, यानी कि फूड इनटेक करेगा। फिर आता है टिम्पैनम। टिम्पैनम क्या है? टिम्पैनिक, टिम्पैनम को ही बोल रहे हैं टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। और ये है इसके एक्सटर्नल ईयर्स, एक्सटर्नल ईयर्स, ठीक है, यही एक्सटर्नल ईयर्स है। अब जरा एक पॉइंट बचता है जो कि है frog की स्किन, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे स्किन ऑफ frog. तो हम देखेंगे frog की स्किन बाहर से किस कलर की दिखाई दे रही है, तो ये हमें दिखाई दे रही है olive green in colour, olive green in colour, ठीक है, ऑलिव ग्रीन इन कलर। और जो वेंट्रल साइड्स पर होगी, जो वेंट्रल साइड पर होगी, ventrally, ventrally it is pale yellow, pale yellow in colour, ठीक है, पेल येलो इन कलर। अब जो इसकी ऑलिव ग्रीन स्किन है ये कहाँ पे रहता है? वाटर में, मेनली पॉन्ड्स वगैरह में, ठीक है। तो जो ऑलिव ग्रीन स्किन है ये क्या करती है, पॉन्ड्स के इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट करती है। क्या करती है? एडजस्ट करती है। और इसी को हम बोलते हैं इट शोज मिमिक्री। क्या बोलते हैं?
It shows mimicry मतलब जहां तुम रह रहे हो वहां के इन्वायरमेंट के हिसाब से तुम्हारे बॉडी का कलर होता है, तो तुमको किससे बचाता है? तुम्हारे दुश्मनों से बचाता है, यानी प्रिडेटर्स से बचाता है, ठीक है। It shows mimicry और it shows camouflage also. It shows camouflage also, ठीक है, कैमोफ्लाज ऑल्सो। अब देखो मिमिक्री और कैमोफ्लाज में फर्क, ठीक है। कैमोफ्लाज क्या है? यहाँ पर मैं खड़ी हूँ, पीछे का एनवायरनमेंट बैक ब्लैक, कपड़े मेरे ब्लैक, और अगर यहाँ पर छुपने के लिए मैं अपनी स्किन या फिर ये जो मेरा फेस दिख रहा है, जो हाथ दिख रहे हैं, इनको भी ब्लैकिश कलर में चेंज कर सकूं इस एनवायरनमेंट में फिट होने के लिए, ठीक है। क्या हम अपने स्किन का कलर अपने, अ, एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं जिससे कि हम उस एनवायरनमेंट में छुप सकें? उसको बोलेंगे कैमोफ्लाज। ज़रूरत के हिसाब से, स्थिति के हिसाब से अपने स्किन के कलर को चेंज कर लेना और उसमें छिप जाना, ठीक है। और जैसे ही इन्वायरमेंट कैसा हुआ, दूसरे कलर का हुआ, सपोज यहाँ पर ग्रीन कलर आया तो तुरंत हमने ग्रीन कलर अडॉप्ट कर लिया, दिस इज कैमोफ्लाज। और मिमिक्री होता है कि पहले से इन्वायरमेंट को देख रखा है और उसी के जैसा बन के वहां पे जाके फिट हो गए। दूर से ही देख लिया कि वहां पे ग्रीन कलर है, अब हम जब वहां पे जाएंगे, जैसे आर्मी के जो जवान होते हैं वो देखना कभी भी जिस तरह का इन्वायरमेंट है, कूड़े पत्ते घास पड़े होते हैं, तो उसी तरह के का जैकेट वगैरह पहन के वहां पे छुप जाते हैं। दिस इज मिमिक्री, ठीक है, किसी दूसरे की तरह खुद बन जाना। लेकिन जैसे ही आप इन्वायरमेंट में गए और वहां के अकॉर्डिंग स्किन का कलर क्या किया, चेंज कर लिया, ठीक है, जैसे गिरगिट करता है, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, कैमोफ्लाज बोलेंगे। समझ पा रहे हो इतना? तो ये किसके बारे में हुआ, स्किन ऑफ द frog. अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट स्किन में हम और लिखेंगे जो कि है skin has, skin has mucus gland, mucus glands, जो कि क्या करेंगी, सिक्रीशन करेंगी म्यूकस का, secretion of mucus, of mucus and make The skin slippery, skin slippery, ठीक है। जब भी frog को पकड़ते हो, कभी पकड़ा हो और नहीं पकड़ा है तो कोशिश मत करना, ठीक है। जब कभी भी frog को पकड़ते हैं तो क्या होता है, हाथ से स्लिप हो जाता है। क्या होता है, हाथ से स्लिप हो जाता है, क्योंकि उसकी स्किन पर प्रेजेंट है म्यूकस ग्लैंड जो सिक्रेट करती है म्यूकस और उसकी स्किन को कैसा बनाती हैं, स्लिपरी बनाती हैं। और ये म्यूकस ही उसकी स्किन को मॉइस्ट रखने में भी हेल्प करता है, जो उसको क्यूटेनियस रेस्पिरेशन में भी हेल्प करेगा। ये आपको आगे हम बताएंगे, ठीक है। तो ये हुआ स्किन के बारे में। अब अपना दूसरा पॉइंट देखते हैं। ये, ये जो पूरा पार्ट है, this is forelimb, this is forelimb, forelimb यानी कि इनके आगे वाले पैर, ठीक है, फोरलिम्ब। अब याद रखोगे जो फोरलिम्ब है उसमें फोर डिजिट्स हैं, फोर से याद रखोगे फोर डिजिट्स, ठीक है। फोरलिम्ब्स में प्रेजेंट होती हैं four digits, four digits are present, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों में। लेकिन but in, but in males, but in males जो चार डिजिट थी ना, इसमें से जो इंडेक्स फिंगर, जो इंडेक्स फिंगर इसके वेंट्रल साइड में क्या होता है, कॉपुलेटरी पैड का फॉर्मेशन, ठीक है। But in males index finger make copulatory pad, copulatory pad, ठीक है। अब कॉपुलेटरी पैड क्या करेगा, जब मेल एंड फीमेल कॉपुलेशन कर रहे होंगे तो उस टाइम मेल फीमेल को ग्रिप करेगा, यानी कि होल्ड करेगा, और उस ग्रिपिंग में, उस होल्डिंग में कौन हेल्प करेगा, कॉपुलेटरी पैड, ठीक है। तो यहाँ पर एक पॉइंट लिखेंगे, copulatory pad helps in gripping, gripping और holding, holding, holding of female during copulation, during कॉपुलेशन, ठीक है। ये हुआ किसके बारे में? फोर लिम्स के बारे में। अब आते हैं हाइंड लिम्स पर। अब किस पर आएंगे? हाइंड लिम्स पे आएंगे। तो ये जो पार्ट है यहाँ से ये और ये घूम के इधर, ये डिजिट्स फाइव, ये पूरा क्या है? हाइंड लिम्ब है, ठीक है। This part is hind limb, this is hind, hind means पीछे और limb means foot, this is hind limb. अब हाइंड लिम्ब के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, जैसे कि हमने फोर लिम्स को देखा तो फोर लिम्ब से हम याद रखेंगे फोर डिजिट्स, यानी कि चार उंगलियां, ठीक है। जबकि हाइंड लिम्स में ऐसा नहीं है। हाइंड लिम्स में वन टू थ्री फोर फाइव, बिल्कुल हमारी तरह कितनी डिजिट्स हैं? पांच डिजिट्स हैं, ठीक है। Five digits are present, five digits are present, ठीक है, in both male and female, ठीक है। मेल में और फीमेल में दोनों में क्या होंगी? फाइव डिजिट्स प्रेजेंट होंगी और दोनों में इनके बीच एक मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा। ये लिम्ब है, ये इसकी डिजिट्स हैं और यहाँ से यहाँ मेम्ब्रेन अटैच, यहाँ से यहाँ मेम्ब्रेन अटैच, इस तरीके से अटैच और इस तरीके से अटैच। तो क्या ये एक जाल जैसा बना लेंगे? और अगर फिर इससे पानी को ऐसे स्ट्रोक किया जाए तो क्या स्विमिंग में हेल्प होगी? बिल्कुल होगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है, एक मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो कि बना रहा है क्या? वेब, ठीक है। वेब इज प्रेजेंट और वेब क्या करेगा? ये करेगा help in swimming, help in swimming, ठीक है। ये हुआ general morphology of the frog. अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है जिसको हम यहाँ पर लिखेंगे। यहाँ पर लिखेंगे sexual dimorphism, dimorphism is present, यानी कि बाहर से देखने पर हम क्या कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, यानी कि उनके बीच में डिफरेंस कर सकते हैं, क्योंकि मेल्स में क्या होते हैं, वोकल सैक्स होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? वोकल सैक्स होते हैं, जिससे <clears throat> यहाँ पर लिख लेते हैं एक नोट लगा के, इस तरीके से नोट, नोट लगाएंगे और लिखेंगे in males, in males vocal sacs are present for sound production, for sound production, ठीक है, प्रोडक्शन। और यहाँ पर क्या होगा, कॉपुलेटरी पैड होगा, किसमें, इंडेक्स फिंगर में copulatory pad are present, is present. तो यहाँ से हम देखेंगे कि मेल्स और फीमेल्स को किस बेस पर डिस्टिंग्विश किया जा सकता है। और जो फीमेल होती है उसका साइज भी होता है बड़ा, female is larger than males in case of frog, ठीक है, समझ पा रहे हो इतना एक्सटर्नल morphology, ठीक है। हेड पर आईज प्रेजेंट है जो कि बल्ज है, यानी कि उभरी हुई है, ठीक है, और eyes are protected by nictitating membrane, ठीक है। एक्सटर्नल नेयर्स कैसे हैं, पेयर्ड हैं, कैसे हैं, पेयर्ड हैं, पेयर्ड। और ये क्या है, pathway for the respiratory gases, यानी कि रेस्पिरेशन में हेल्प करेंगे। टिम्पैने, टिम्पैनम प्रेजेंट है जिनको हम एक्सटर्नल ईयर्स भी बोल रहे हैं। स्किन ऑफ frog कैसी है, olive green in colour. Ventrally कैसी है, पेल येलो, और मिमिक्री शो करती है और कैमोफ्लाज भी शो करती है, ठीक है। स्किन हैज म्यूकस ग्लैंड जो कि म्यूकस सिक्रीट करेंगी और स्किन को स्लिपरी बनाएंगी, ठीक है। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्रेजेंट है। फोर लिम्ब में फोर डिजिट्स, हाइंड लिम्ब में फाइव डिजिट्स। फोर लिम्ब की index finger but only in case of males will make the copulatory pad, okay. और अगर मेल की बात करें तो इसमें क्या प्रेजेंट होगा, वोकल सैक प्रेजेंट होगा जो कि क्या करेगा, प्रोडक्शन ऑफ साउंड। जो साउंड तुम सुनते हो रेनी सीजन में वो कौन प्रोड्यूस करता है, मेल। किस लिए, फीमेल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए। आया समझ में इतना? तो अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि ये स्ट्रक्चर्स कैसे होते हैं। ये देखो, ये है कौन है, हमारा मेल है, मेल, ठीक है। और ये है देखो इसका वोकल सैक, समझ पा रहे हो ये क्या है, वोकल सैक है। इसमें जब एयर भरेगी, इसमें क्या भरेगी, एयर, तो ये फूल जाएगा, ठीक है, और क्या प्रोड्यूस करेगा, साउंड प्रोड्यूस करेगा, समझ पा रहे हो। ये है कॉपुलेटरी पैड। फोर लिम्ब कितनी डिजिट्स, वन टू इधर से करते हैं, 1 2 3 एंड 4। तो जो फर्स्ट फिंगर है इंडेक्स फिंगर, इसमें देखो ये क्या दिख रहा है, कॉपुलेटरी पैड, एक पैड जैसा है, रफ पैड है। स्किन कैसी थी, स्लिपरी, यानी कि फीमेल की स्किन भी कैसी होगी, स्लिपरी होगी। तो अगर मेल फीमेल को होल्ड करेगा तो उसके भी तो स्लिपिंग के चांसेस है ना। तो ये एक रफ पैड है, कैसा है, रफ, जो कि आराम से फीमेल को इस तरीके से होल्ड करने में हेल्प करेगा। समझ पा रहे हो इतना? ये है फोरलिम्ब ऑफ frog, ये है इसकी डिजिट्स, और यहाँ पर ये देखो कैसा है, रफ कॉपुलेटरी पैड है। किसका? ओनली मेल में प्रेजेंट होता है। वोकल सैक भी ओनली मेल में प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब इधर आते हैं, ये क्या है, हाइंड लिम्ब है। क्या है, हाइंड लिम्ब। अब देखो यहाँ पर भी मार्किंग करेंगे डिजिट्स की, 1 2 3 4 5, ठीक है। हाइंड लिम्ब में 5 digits, both in male and female also, ठीक है। अब ये देखो वेब है, डिजिट्स के बीच में मेम्ब्रेन, पूरा वेब बना लिया। अब ये क्या, जैसे ही वाटर को स्ट्रोक करेगा तो किस में हेल्प करेगा, स्विमिंग में हेल्प करेगा। समझ पा रहे हो? ये आया निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, ठीक है। यहाँ पर लिख देते हैं वेब ऑफ हाइंड लिम्ब। अब आते हैं निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, यहाँ पर मार्क करेंगे, दिस इज निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन। आया समझ में? अब ये देखो ये क्या है, आई है, सुंदर सी आई है, किसकी, frog की, ठीक है। अब ये इन्होंने चढ़ा दी इस साइड से निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, ये अभी आधी खुली हुई है, ठीक है। जैसे ही ये वाटर में कूदा, उसका मन था कि मैं पानी में जाऊंगा, उसने पानी में जब मारा तो ये निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन क्या करेगी, शट हो जाएगी यहाँ तक, ठीक है, पूरी आई प्रोटेक्ट, ठीक है। और जब frogs लैंड पे होते हैं तो ये निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन उनको क्या करती है, हाइड्रेशन भी प्रोवाइड करती है। समझ पा रहे हो? जो आईज जो ड्राई हो सकती हैं क्योंकि frog वाटर में नहीं लैंड पे है, तो उसको ये निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन हाइड्रेशन भी प्रोवाइड करती है इन केस ऑफ अगर frog लैंड पे है। और इन केस ऑफ frog अगर frog कहाँ है, वाटर में है, तो वाटर से क्या करेगी, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी, ठीक है। तो ये था किसके बारे में, एक्सटर्नल morphology के बारे में, किसकी, frog की। तो हमने उसका skin, head, trunk, forelimb, hind limb ये सब स्टडी किया। और अब हम आगे बढ़ते हैं एनाटॉमी को लेकर, और आज हम एक सिस्टम की स्टडी करेंगे जो कि है frog का digestivesystem, ठीक है। बढ़ते हैं आगे।
अब यहाँ पर हम आ गए हैं एनाटॉमी पे, यानी कि structure of internal organs. Internal organs कहाँ पर प्रेजेंट हैं और किस तरीके से फंक्शन कर, यहाँ पर देखो। अब जब digestivesystem की बात आती है तो सबसे पहले हम क्या सर्च करते हैं? डाइजेशन किस में हेल्प करेगा? खाने को डाइजेस्ट करने में। और डाइजेस्ट करने के लिए सबसे पहले खाना खाना ज़रूरी है। जब खाना खाया ही नहीं तो डाइजेशन किस बात का, समझ पा रहे हो? तो जब खाना खाएंगे तो सबसे पहले हम कौन सा स्ट्रक्चर यूज करने वाले हैं? दैट इज माउथ। ठीक है, यहाँ पर होगा क्या होगा? माउथ। ठीक है, माउथ होगा। उसके बाद अंदर होगी buccal cavity, buccal cavity, then होगा फेरिंग्स, फेरिंग्स होगा। ठीक है, देन यहां पर होगा इसोफेगस, इसोफेगस होगा। और फिर इसोफेगस आगे कंटिन्यू करता हुआ स्टमक बनाएगा। क्या बनाएगा? स्टमक। स्टमक आगे जाके किसमें ओपन होगा? तो ओपन होगा स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन में। और स्मॉल इंटेस्टाइन आगे लार्ज इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन, और लार्ज इंटेस्टाइन का ही पार्ट होगा रेक्टम। और फाइनली यहाँ पर, फाइनली यहाँ पर ये ओपन होगा किससे? क्लोएका के थ्रू। कहाँ पर? क्लोएका, क्लोएका। ठीक है, तो हमने देखो कितने इजीली एक पाथवे बना लिया किसका? digestivesystem का, इस डायरेक्शन में। सबसे पहले माउथ में, फिर बकल कैविटी में, then pharynx, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, rectum and finally undigested जो फूड है वो किससे बाहर आएगा? क्लोएका से। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एनस नहीं होता है। ठीक है, हम ये कह सकते हैं कि एनस इज एब्सेंट, क्योंकि क्लोएका एक कॉमन अपर्चर है। यहाँ पर हम इस चीज को भी नोट करेंगे कि cloaca it is a common aperture यानी कि ओपनिंग, अपर्चर फॉर किसके लिए? तीन सिस्टम के लिए। ये क्या है? एक्सटर्नल अपर्चर है। और वो तीन सिस्टम कौन-कौन से होंगे? पहला होगा digestivesystem, digestivesystem, and then is reproductive system, reproductive system, and third is excretory system, third is excretory system. यानी कि जो क्लोएका नाम की ओपनिंग है उससे फीकल मैटर भी बाहर आएगा, स्पर्म्स भी बाहर आएंगे और यूरिन भी बाहर आएगा। ठीक है, तीनों सिस्टम की एक कॉमन ओपनिंग क्या बोल देंगे? क्लोएका। समझ पा रहे हो? अब इसमें frog के केस में क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसमें ग्लैंड्स भी हैं। इसमें क्या है? ग्लैंड्स भी हैं। पहला हो गया हमारा पैंक्रियाज, फिर हमारा आया लीवर, और देन ये दूसरा है गॉल ब्लैडर जो कि स्टोरेज करेगा, और स्टमक भी कैसा है, ये भी सिक्रीट करता है डाइजेस्टिव एंजाइम्स। ठीक है, तो हम इधर लिखेंगे ग्लैंड्स के बारे में। सबसे पहले लिखेंगे liver glands. First one is liver. Liver क्या करेगा? सिक्रीट बाइल, सिक्रीट बाइल, और ये बाइल कहाँ होगा? Store in gall bladder, in gall bladder. ठीक है, बाइल का function emulsification of the fat. Bile क्या करेगा? Bile emulsification of the fat. ठीक है, ये किसके बारे में हुआ? लीवर और गाल ब्लैडर के बारे में। अब दूसरा देखते हैं, तो दूसरा है हमारा पैंक्रियास। ठीक है, पैंक्रियास, पैंक्रियास। अब पैंक्रियास के बारे में क्या लिखेंगे? पैंक्रियास के बारे में लिखेंगे ये क्या सिक्रीट करता है? Secrete, secrete pancreatic juice, pancreatic juice. और पैंक्रियाटिक जूस का फंक्शन क्या ये करेगा? Digestion of, digestion of proteins and carbohydrates, and carbohydrates. ठीक है, ये फंक्शन हुआ पैंक्रियाटिक जूस का। अब थर्ड लिखेंगे हमारा स्टमक। ठीक है, third gland is stomach, ग्लैंड नहीं मतलब स्टमक भी क्या करता है? सिक्रीशन करता है। ये क्या सिक्रीट करेगा? It secrete HCl and gastric juice. क्या करेगा? HCl सिक्रीट करेगा और क्या सिक्रीट करेगा? गैस्ट्रिक जूस, जो कि अल्टीमेट डाइजेशन में हेल्प करने वाले हैं। ठीक है, अब हम इधर चलते हैं और देखते हैं। सबसे पहले फूड कहाँ पर आया? माउथ में, और फिर आया बकल कैविटी में। अब बकल कैविटी में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा बचता है कि इसकी टंग, जो frog की टंग होती है वो कैसी होती है? हमारी टंग कैसी है? पीछे से जुड़ी है बकल कैविटी में या फिर आगे से? एंटीरियरली अटैच्ड या फिर पोस्टीरियरली अटैच? जिसने ध्यान नहीं दिया है वो अब ध्यान देगा। हमारी टंग पोस्टीरियरली अटैच होती है, पीछे की तरफ जुड़ी है, आगे की तरफ फ्री है। जबकि in case of frog the tongue is anteriorly attach. ठीक है, और कैसी होती है? बाइलोब्ड टंग होती है। ठीक है, बकल कैविटी में यहाँ पर लिखेंगे, बकल कैविटी में है टंग, और टंग कैसी है? टंग है bilobed, bilobed and anteriorly attached, anteriorly attached. ठीक है, अब आता है pharynx, then oesophagus. These are passage for the food. अब पहुंचे स्टमक में। स्टमक में होगा digestion of the food, storage and digestion, लेकिन कम अमाउंट में। ठीक है, बहुत कम अमाउंट में। अब पहुंचेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन में। जब पहुंचे स्मॉल इंटेस्टाइन में तो यहाँ पर भी विलाई एंड माइक्रोविलाई प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, villi and microvilli are present, जो कि क्या करेंगे? एब्जॉर्प्शन के सरफेस एरिया को क्या करेंगे? बढ़ाएंगे, यानी कि maximum digestion and maximum absorption occurs in the small intestine. ठीक है, maximum, maximum digestion and absorption, किसकी बात हो रही है? स्मॉल इंटेस्टाइन की। ठीक है, अब चलते हैं लार्ज इंटेस्टाइन पे। अब लार्ज इंटेस्टाइन क्या करेगा? लार्ज इंटेस्टाइन में होता है एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर और रेक्टम में होता है स्टोरेज ऑफ अनडाइजेस्टेड फूड। ठीक है, यहां पर हम लिखेंगे एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर।
ठीक है। और रेक्टम में होगा स्टोर अनडाइजेस्टेड फूड जो फाइनली क्लोएका के थ्रू बाहर रिलीज कर दिया जाएगा। और क्लोएका को याद रखोगे, ये तीन सिस्टम की ओपनिंग है, वन टू एंड थ्री। ये तीनों सिस्टम बाहर एक कॉमन अपर्चर के थ्रू ओपन होते हैं जिसको हम बोलते हैं क्लोएका, ठीक है। ग्लैंड्स हमने अलग से लिखी हैं। सबसे पहला लीवर जो बाइल सिक्रीट करेगा, जो कि स्टोर होगा कहाँ, गॉल ब्लैडर में। और बाद में बाइल का फंक्शन हमने देखा जो था इमल्सिफिकेशन ऑफ द फैट। दूसरी ग्लैंड पैंक्रियाज, और फिर हमने किया stomach. Pancreas pancreatic juice secrete करता है और स्टमक सिक्रीट करता है H C L and gastric juice. तो ये है एक डिटेल किसका, frog के digestivesystem का। तो आज हमने एक्सटर्नल morphology पढ़ा frog का, हैबिट एंड हैबिटाट देखा, उसका skin, mimicry, camouflage, dorsal and ventral surface, fore limbs, hind limbs, इन सबको स्टडी किया। और एनाटॉमी के अंदर आज हमने एक सिस्टम को स्टडी किया जो कि था digestivesystem. अब अगली क्लास में हम इसके दूसरे सिस्टम्स के साथ आपसे फिर मिलेंगे। तब तक आप इतना स्टडी करिए और रिवीजन करिए। Thank you.